Hello students, welcome to kids study. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपनी प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो गाइस, आज जो हम स्टोरी पढ़ेंगे उनमें ये आटो पॉइंट के अंदर ही हमारी स्टोरी होगी। वैसे तो मैं ये आटो पॉइंट आपको बहुत अच्छे से क्लियर करवा चुकी हूँ, सिंगल सिंगल भी आपको बहुत अच्छे से क्लियर करवा चुकी हूँ और स्टोरीज के थ्रू भी बहुत अच्छे से आपको क्लियर करवा चुकी हूँ, ठीक है। तो आज जो हमारा इस स्टोरी के अंदर जो मेन फोकस होगा वो हमारा पॉइंट नंबर वन पे होगा, टू पे होगा, थ्री पे होगा और फोर पे होगा, ठीक है। फाइव सिक्स सेवन एट ये तो मैं आपको करवा ही रही हूँ आजकल, बहुत अच्छे से आपको क्लियर करवा चुकी हूँ सिंगल सिंगल, मगर आज भी इसके अंदर हम मैंने इसको ऐड किया है ताकि आपका रिवीजन हो जाए, ठीक है। तो आज जो मेन फोकस है हमारे चारों पे है, वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो जो हमारा फर्स्ट है वुड बी, तो हम जानेंगे ये कहाँ पे हम यूज करते हैं, ठीक है। जैसे कि आप जानते हो कि विल का पास्ट में वुड हो जाता है, जैसे कैन का कुड हो जाता है, वैसे ही विल का जो होता है पास्ट में क्या हो जाता है, वुड हो जाता है। जब हम फ्यूचर कंटिन्यूअस की बात करते हैं तो हम विल बी लगाते हैं, जहाँ पे विल बी प्लस वर्ब में आईएनजी लगाते हैं। ऐसे ही पास्ट में विल बी की जगह वुड बी हो जाता है, प्लस वर्ब की वर्ब में आईएनजी होती है। तो आपको यहाँ पे कंफ्यूज्ड नहीं होना है। जैसे जैसे हम आगे पढ़ेंगे, जैसे जैसे आपके पास सेंटेंसेस आएंगे, आपको क्लियर हो जाएगा कि किस टाइप के सेंटेंसेस होते हैं, ठीक है। वुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, जहां पे आप लगाओगे वहां पे आप सिर्फ वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ भी आप क्लियर कर सकते हो, उस सेंटेंस को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। जहां पे वुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी। दूसरी बात, इसका यूज आप पास्ट में भी कर सकते हो और प्रेजेंट में भी कर सकते हो। सेंटेंसेस कैसे होंगे वो जब आप स्टोरी रीड करोगे तब आपको पता चलेगा कि सेंटेंसेस किस किस टाइप के होते हैं, ठीक है। जिस तरह से आप जानते हो कि एक ही सेंटेंस को सॉल्व करने के कई सारे तरीके होते हैं, मगर आप एक ही तरीका याद कर लेते हो, उसकी भी प्रैक्टिस नहीं करते हो, जिसके कारण आप सब भूल जाते हो। और जब भी आप पढ़ते हो या सुनते हो, सीखते हो, तो आपको हमेशा नया नया लगता है। तो इसलिए मैं आपको बोलती हूँ, आप जो भी सीखते हो उसकी प्रैक्टिस किया कीजिए। जिस तरह से मैं आपको पढ़ाती हूँ स्टोरीज़ के थ्रू, इस तरह से अपनी स्टोरीज़ बनाया कीजिए। जो भी पुराना आपने पढ़ा रहता है वो रूल सारे अपनी नई स्टोरी में ऐड किया कीजिए, ठीक है। इस तरह से आप प्रैक्टिस करोगे तो आप कभी भी डाउट में नहीं रहोगे, हमेशा आपका कन्फ्यूजन दूर होता रहेगा। पॉइंट नंबर थ्री है would have been. मगर जब हम प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा के करते हैं तो हम इसका यूज हम पैसिव में करते हैं। ये भी मैंने स्टोरी में ऐड किया है, ये भी आप यहाँ पे सीखोगे। अगर आप would have been plus verb की वर्ब में आईएनजी लगाओगे तो सेंटेंसेस अलग हो जाते हैं, वो मैंने इसमें ऐड नहीं किया है, वो मैं आपको अगली स्टोरी में ऐड करके बताऊंगी। पॉइंट नंबर फोर है अबाउट टू। अबाउट टू का यूज हम करते हैं जब हम कोई भी काम करने वाले होते हैं। इसका भी यूज आप पास्ट में भी कर सकते हो और प्रेजेंट में भी कर सकते हो। बस पास्ट में आपको वॉज लगाना है या फिर वर लगाना है, और प्रेजेंट में यूज करना है तो इज एम आर लगाना है। और जहाँ पे आपने अबाउट टू लिखा है ना, वहां पे आप गोइंग टू भी कर सकते हो, ठीक है। वॉज अबाउट टू या वॉज गोइंग टू, और टू के बाद हमेशा क्या आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। ऐसे ही इज एम आर Going to plus verb की फ़र्स्ट फॉर्म ठीक है? तो कोई भी काम आप करने वाले हो या वाली थी। वाली थी कब होगा? जब वहाँ पे वॉज़ लगा होगा या वर लगा होगा। वाली है कब होगा? जब वहाँ पे इज़ एम आर लगा होगा, ठीक है? बाकी point number five could have मैं आपको करवा चुकी हूँ। जब हम पॉसिबिलिटी की बात करते हैं या फिर गैस करते हैं, ठीक है? कि वो राहुल आ सकता है, राहुल कमरे में हो सकता है, राहुल आ सकता है तो हम इसको दोनों रूल से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे वुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म और वुड प्लस वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म है ना, वैसे ही कुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म और could plus verb की first form. Point number six, आपको करना चाहिए था, शुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये भी मैं आपको क्लियर करवा चुकी हूँ। Use to would plus verb की third form, sorry first form, ये भी मैं करवा चुकी हूँ। और वांट टू, ये भी मैं आपको करवा चुकी हूँ फ़र्स्ट फॉर्म के साथ। तो आज भी इसमें होगा, इससे आज भी आपका रिवीजन हो जाएगा। बाकी इन चारों पॉइंट पे फोकस होगा। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। If you had come to my house yesterday evening, we would have been together. जो इस टाइप के सेंटेंसेस होते हैं जिसमें दो सिचुएशन होती हैं, इन्हें हम बोलते हैं कंडीशनल सेंटेंसेस, ठीक है। ये क्या कह रहा है, if you had come to my house yesterday evening, अगर कल शाम को तुम मेरे घर आई होती, we would have been together, हम दोनों क्या होते, बीन मैंने होना, हम दोनों टुगेदर मीन्स साथ होते, ठीक है। तो जब इस टाइप के दो सेंटेंसेस एक साथ होते हैं, दो सिचुएशन एक साथ होती है, उन्हीं को ही हम कंडीशंस बोलते हैं, कंडीशनल सेंटेंसेस बोलते हैं। जैसे सेंटेंसेस कैसे होंगे, अगर कल तुमने मेरी बात सुनी होती तो मैं तुम्हारे साथ आई होती, या फिर अगर कल बारिश नहीं होती तो मैं कॉलेज जाती या मैं कॉलेज गई होती, अगर कल तुमने तुम मेरे घर टाइम से आती तो मैं तुम्हारे साथ कॉलेज जाती। आपको इन सेंटेंसेस को सुनने के बाद पता चल रहा है कि जो भी ये हुआ है ये पास्ट में हुआ है। बोलने का तरीका कुछ भी हो सकता है हिंदी में, ठीक है। जैसे अगर तुमने मेरी बात सुनी होती या सुन ली होती, ठीक है, या सुनती, तो ये क्या है, आपको सुनने के बाद पता चल रहा है कि पास्ट में है। और चाहे हिंदी को आप किसी भी तरीके से बोलो, तोड़ के बोलो, मोड़ के बोलो, जैसे ही बोलो, समझ में आ रहा है कि ये जो भी हुआ है क्या हुआ है, पास्ट में हुआ है। क्लियर। दूसरी बात, ये प्रेजेंट में भी हो सकता है और पास्ट में भी हो सकता है। वो कैसे होगा वो मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। मतलब इसको प्रेजेंट में कैसे यूज करेंगे, जैसे अगर कल तुम मेरे साथ आती तो हम बाजार जाते, ठीक है। या फिर अगर कल तुम मेरे साथ बाजार आती हो तो आपको पता चल रहा है ये प्रेजेंट का है। अगर तुम आती हो या फिर अगर कल तुम मेरे साथ बाजार जाओगी, तो ये कंडीशंस जो है पास्ट की पता चल रही है कि पास्ट वाली कैसी है और प्रेजेंट वाली कैसी है और फ्यूचर वाली कैसी है। जो प्रेजेंट की आपको दिख रही है उनको आपको प्रेजेंट के ही रूल से सॉल्व करना है और जो फ्यूचर की दिख रही है वो उसे आपको फ्यूचर के रूल से सॉल्व करना है। जैसे अगर तुम मेरे साथ बाजार आती हो या अगर तुम मेरे साथ बाजार आओगी तो आओगी, है ना, तो आपको पता चल रहा है कि क्या है ये पास्ट प्रेजेंट की है और पास्ट की है। मगर जो मैंने आपको पहले बताया उनसे आपको पता चल रहा है कि ये क्या है, पास्ट में हो चुका है। अब उसको आप किसी भी तरीके से बोलो, अगर तुम मेरे साथ आती या अगर तुम मेरे साथ आई होती, अगर तुम मेरे साथ आती, कुछ भी मतलब जो भी है उससे आपको पता चल रहा है कि ये क्या है, पास्ट की है। तो जो ये पहला सेंटेंस है, if you had come to my house yesterday evening, इस एक सेंटेंस को आप कई तरह से सॉल्व कर सकते हो। इसीलिए आप कंफ्यूज रहते हो क्योंकि आपको आता सब कुछ है, मगर क्या है आप एक ही तरीके को अच्छे से रट लेते हो, याद कर लेते हो, सीख लेते हो, उसके बाद दूसरे के बारे में नहीं सोचते हो कि दूसरे को भी इसी की तरह से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी आप सीखते हो उसको भी आप प्रैक्टिस नहीं करते हो, जिससे कि आप भूल जाते हो, ठीक है। तो जो ये एक सेंटेंस है इसको हमने पास्ट इन पास्ट परफेक्ट के साथ हमने इसे सॉल्व किया है। इसी सेंटेंस को आप पास्ट इंडेफिनिट टेंस के साथ सॉल्व कर सकते हो, would have के साथ सॉल्व कर सकते हो और वुड के साथ सॉल्व कर सकते हो। अभी ये हैड आपको दिखाई दे रहा है, हैड का की हेल्पिंग वर्ब है, पास्ट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब है, आपको पता है। और हैड के बाद क्या लगती है, हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है। कम की जो थर्ड फॉर्म होती है वो कम ही होती है। तो देखो, if you had come to my house yesterday evening, इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, if you came, अगर तुम आती, ठीक है। कम की जो सेकंड फॉर्म होती है वो क्या होती है, केम होती है ना। तो ऐसे ही if you came to my house yesterday evening, अगर इसे वुड के साथ बनाएँगे तो कैसे बनाएँगे, if you would come, would के साथ आपको पता है कि क्या लगती है, वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म लगती है। If you would come to my house yesterday evening, अगर इसे would have के साथ बनाएँगे तब कैसे बनाएँगे, if you would have come, क्योंकि हैव के साथ क्या लगती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है, आपको पता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में लगते हैं ना हम have, have के बाद हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। ऐसे फ्यूचर में भी will have के बाद हम क्या लगाते हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। और आपको पता है विल की जो विल का जो पास्ट में होता है वो वुड हो जाता है। जब हम would have बोल रहे हैं तो वर्ब की क्या लगेगी, थर्ड फॉर्म लगेगी। तो आइए देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। If you would have come to my house yesterday evening we would have been together. तो आपने देखा इस पहले वाले सेंटेंस को कम से कम मैंने तीन से चार तरीके से सॉल्व किया है। पहला पास्ट इंडेफिनिट टेंस के साथ सॉल्व किया, आपको पता है उसका रूल क्या है, सब्जेक्ट होता है, वो आपकी सेकंड फॉर्म होती है, प्लस आपका ऑब्जेक्ट होता है। सेकंड रूल आपके सामने है पास्ट परफेक्ट का, उसमें हैड होता है, हैड के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, कम की थर्ड फॉर्म कम ही रहती है, ठीक है। तीसरा मैंने वुड के साथ सॉल्व किया, वुड के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई है, ठीक है। और चौथा rule would have plus verb की थर्ड फॉर्म, आपको यहाँ पे क्लियर हो गया है।
एक बात और जो आपको याद रखनी है, जो इसका सेकंड सेंटेंस है you you would have been together या we would have been together इसका जो सेकंड सेंटेंस है, वो किसी भी सिचुएशन में हो सकता है, किसी भी कंडीशन में हो सकता है। जैसे अभी तो ये बोल रहा है कि हम दोनों साथ में होते। ये सेकंड सेंटेंस आपका कुछ भी हो सकता है, जैसे आपको बोलना चाहिए था, आपको बोलना पड़ सकता था, आपको बोलना पड़ जाता, आप बोल सकते थे। जो ये सेकंड सेंटेंस है, आपका किसी भी कंडीशन किसी भी सिचुएशन का हो सकता है, ठीक है? तो आपको ये नहीं सोचना है कि इसको आपको would have के साथ ही सॉल्व करना है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और ये जो बीन है ना, ये आपकी कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है, ठीक है? बी मैंने होता है बी की थर्ड फॉर्म होती है क्या? बीन ठीक है? बी मैंने होता है होना क्लियर तो ये आपकी कोई भी वर्ब नहीं है। हाँ अगर ये वर्ब होगी, कब होगी ये वर्ब वो मैं आपको बाद में बताऊँगी। अभी यहाँ पे एक साथ क्लियर नहीं करते हैं। तो आपको पहला वाला सेंटेंस मैंने आपको बता दिया है कि इसको आप तीन चार तरीके से सॉल्व कर सकते हो। बाकी आपका जो सेकंड सेंटेंस है, वो जिस कंडीशन का होगा, आपको उसी रूल के साथ उसे सॉल्व करना है। एक बात और जो मैं आपकी क्लियर करना चाहती हूँ, आपको पता होनी चाहिए। हाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा, मगर आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं इसी एक सेंटेंस के साथ आपकी क्लियर कराना चाहती हूँ ताकि आपका डाउट जो है हमेशा के लिए क्लियर हो जाए। तो कभी कभी हम इस तरह के वाक्य हम फ्यूचर में भी बोलते हैं। जैसे अभी तो इस सेंटेंस को देख के पता चल रहा है कि ये पास्ट का है, क्योंकि यहाँ पे यस्टरडे इवनिंग लिखा हुआ है और दूसरा would have plus verb की थर्ड फॉर्म है, ठीक है? तो इससे पता चल रहा है कि ये क्या है, पास्ट का है। मगर कभी-कभी इस तरह के वाक्य हम इमेजिनेशन मतलब कल्पना भी करते हैं। कैसे? जैसे अगर तुम आती तो हम बाजार जाते, अगर बारिश आती तो हम नहाते, अगर मम्मी बोलती तो हम ऐसा करते। मतलब देखने के बाद ऐसा लग रहा है, सुनने के बाद ऐसा लग रहा है कि आपको लग रहा है कि ये पास्ट का है, ये पास्ट का नहीं है, ठीक है? ये क्या है, हम कल्पना कर रहे हैं फ्यूचर के लिए, अभी वो काम हुआ नहीं है, हम उसे कल्पना कर रहे हैं अगर ऐसा होता तो हम ऐसा करते। तो इसको सॉल्व करने का तरीका अलग होगा। कैसे? इसको हम would have been, जो हमने जो हमने सेकंड सेंटेंस है ना would have, इसके साथ इसे सॉल्व नहीं करना है। इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे? जो पहला सेंटेंस है, अगर तुम मेरे घर आती तो हम साथ में होते, तो अभी मैं ये हुआ नहीं है, इसे मैं कल्पना कर रही हूँ। तो इसे कैसे करेंगे? If you came, जो पहला जो वाक्य है इसको हम पास्ट इनडेफिनिट टेंस के साथ सॉल्व करेंगे। सब्जेक्ट वर्ब की second form plus object. If you came to my house tomorrow evening, कल आती, ठीक है, तो हम दोनों साथ में होते। तो सेकंड सेंटेंस को हम किससे सॉल्व करेंगे? वुड के साथ सॉल्व करेंगे, मगर वहां पे हम हैव का यूज नहीं करेंगे। We would be together, be मैंने होना, हम साथ में होते। और दूसरा सेंटेंस तो मैंने आपको बताया है, जिस सिचुएशन जिस कंडीशन का होगा हमको उस सेंटेंस को उस कंडीशन के साथ सॉल्व करना है, उस रूल के साथ सॉल्व करना है। मगर जब हम इमेजिनेशन कर रहे हैं तो पहला वाला जो रूल होगा, पहला वाला जो सेंटेंस होगा, वो होगा हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस के रूल के साथ सॉल्व। बस इतना ही मैं आपको बताना चाहती हूँ, ये आपको पता होना चाहिए कि वेल, वैसे it's good अच्छा हुआ डैट की you did not pick up my phone yesterday, कल तुमने मेरा फ़ोन नहीं उठाया। इस यस्टरडे को आप शुरुआत में भी लिख सकते हो, yesterday you did not pick up my phone, ऐसे भी आप कर सकते हो और दोनों ही सेंटेंस का मीनिंग सेम रहेगा। और डिड आपको पता है कौन सी टेंस की हेल्पिंग वर्ब होती है और डिड के बाद हमेशा क्या आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। ओके, because क्योंकि it was too late at night, क्योंकि रात बहुत ज़्यादा हो गई थी। एट हमेशा नाइट, डे, नून के साथ आता है और किसी समय के साथ आता है, निश्चित टाइम के साथ, ठीक है। तो रात बहुत ज़्यादा हो गई थी। If you came, देखो फिर से वही कंडीशन, वही सिचुएशन आ गई है जो मैंने आपको शुरुआत में पढ़ाई थी, वीडियो की शुरुआत में पढ़ाई थी ना। इफ इसको चार तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। अभी सबसे पहले मैंने हैड के साथ सॉल्व किया है, ऊपर वाला सेंटेंस हैड और वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसको आप चार तरीके से सॉल्व कर सकते हो। मैंने इस टाइम पास्ट इंडेफिनिट टेंस के साथ सॉल्व किया है, सब्जेक्ट वर्ब की सेकंड फॉर्म, ठीक है। तो if you came, अगर तुम आती, I would have come to pick you up, मुझे तुम्हें लेने आना पड़ता, ठीक है। ये जो सेंटेंस है, सेकंड वाला सेंटेंस है, मुझे तुम्हें लेने आना पड़ता, इस टाइम मैंने इसे would have और वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ सॉल्व किया है। मगर मैंने आपको इस टाइप की सिचुएशन जो होती हैं कि मुझे तुम्हें लेने आना पड़ता या मुझे तुम्हें लेने आना पड़ जाता या मुझे तुम्हें लेने आना पड़ता होगा या तुम्हें आना पड़ा होगा, मैंने आपको बताया था कोई भी काम करना पड़ता या करना पड़ जाता, तो इसको आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो। मैंने आपको एक स्पेशल वीडियो लेके आई थी इसके लिए, ठीक है। तो इसको आप would have और टू के साथ सॉल्व कर सकते हो और टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ठीक है। ये आपका एडवांस स्ट्रक्चर है, would have to और would have had to, तो आप उन दोनों तरीके से भी इस सेंटेंस को सॉल्व कर सकते हो। और टू के बाद हमेशा क्या आएगी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ठीक है। तो जहां पे मैंने would have और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई है कम, तो वहां पे आप would have to करके कम भी कर सकते हो और या would have had to भी कर सकते हो वहां पे, ठीक है। तो मुझे तुम्हें लेने आना पड़ता। अर्लियर पहले, I was about to call you, पहले मैं तुम्हें कॉल करने वाली थी। जहां पे ये अबाउट टू होता है ना, सब जो वॉज वर के बाद अबाउट टू या फिर is M R के बाद अबाउट टू, इसका मतलब होता है करने वाली थी या करने वाली हूँ, ठीक है। अगर वॉज वर होगा तो करने वाली थी, is M R होगा तो करने वाली हूँ। और जो वहां पे अबाउट टू लिखा है, यहाँ पे आप गोइंग टू भी कर सकते हो। तो earlier I was about to call you, पहले मैं तुम्हें फोन करने वाली थी। बट मगर I thought मुझे लगा या मैंने सोचा, मे बी शायद, you would have slept तुम सो चुकी होंगी। जो इस टाइप के सेंटेंसेस होते हैं उन्हीं को ही हम नरेशन कहते हैं। जब हम किसी को पास्ट में कोई स्टोरी सुना रहे होते हैं पास्ट की, और उसमें बीच में इस टाइप के सेंटेंसेस आते हैं, जैसे मुझे लगा या मैंने सोचा, उसके बाद का जो सेंटेंस होता है, आपको जो भी लगा उसके बाद का जो सेंटेंस होगा, चाहे वो पास्ट का हो, प्रेजेंट का हो, फ्यूचर का हो, उसी को ही हमें नैरेट करना होता है। जैसे अगर वो पास्ट का होगा तो वो और पास्ट का हो जाएगा, अगर वो प्रेजेंट का होगा तो पास्ट का हो जाएगा, अगर फ्यूचर का होगा तो भी वो पास्ट का हो जाएगा। कुल मिला के हमें उसे क्या करना है, चेंज करना है पास्ट में, ठीक है। कैसे, अगर वॉज वर का होगा तो वो क्या हो जाएगा, हैड या हैड बीन हो जाएगा। Is M R होगा तो क्या हो जाएगा, वॉज वर हो जाएगा। हैव होगा तो हैड हो जाएगा, है ना। और अगर विल होगा तो वो क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जो ये सेकंड सेंटेंस है वो कौन सी कैटेगरी का है, फ्यूचर परफेक्ट टेंस का है ना, will have plus verb की थर्ड फॉर्म, कि मुझे लगा तुम सो चुकी होंगी, तो यहाँ पे विल की जगह क्या हो गया, वुड हो गया है। एक बात और जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि अभी आप श्योर नहीं हो, आप अंदाजा लगा रहे हो कि मुझे लगा तुम सो चुकी होंगी। मैंने आपको एक बात बताई थी कि जब आप अंदाजा लगाते हो तो आपको क्या लगाना होता है, वुड की जगह पे आप वुड भी लगा सकते हो, मे भी लगा सकते हो, माइट भी लगा सकते हो और कुड भी लगा सकते हो, ठीक है। तो जितना परसेंटेज आपकी बात में सत्यता होगी उस हिसाब से यहाँ पे आपको चेंज करना है। तो रूल आपका सेम रहेगा, वुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। बस वुड की जगह पे अगर आपका हंड्रेड परसेंट श्योर हो तो आप वुड लगाओगे, नाइन्टी परसेंट श्योर हो तो मस्ट लगाओगे और मे लगाओगे, है ना, और ट्वेंटी परसेंट है तो माइट लगाओगे। क्लियर। तो मुझे लगा तुम सो चुकी होंगी, इस तरह से आपको इस टाइप के सेंटेंसेस को सॉल्व करना है, अंदाजे वाले सेंटेंसेस को, ठीक है। दूसरा देखो, और you would be making food, या फिर तुम खाना बना रही होंगी। तो देखो आपका यहाँ पे फ्यूचर परफेक्ट टेंस भी सॉल्व हो गया है, ऊपर क्लियर कर दिया मैंने, और फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस भी मैंने यहाँ पे आपका क्लियर हो गया है। देखो वुड बी आ गया ना, तो हम अंदाजा लगा रहे हैं, तो मैंने विल भी नहीं किया, वुड भी किया है, और वुड बी की जगह, वुड की जगह तो आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो would be, must be, may be, might be, दोनों में अंदाजा है ना, तो इस तरह से करना है और वो में आपको I N G लगानी है। एक बात और, इसको आप दूसरी तरीके से भी सॉल्व कर सकते हो, वुड have और बीन लगा के वर्ब में I N G, इसके साथ भी आप इसे सॉल्व कर सकते हो कि मुझे लगा तुम सो चुकी होंगी। आपका जो मीनिंग निकलेगा, हिंदी मीनिंग, वो आपका सेम रहेगा, कोई टेंशन नहीं है। आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो और वैसे भी सॉल्व कर सकते हो। If you had called me, अगर तुमने मुझे फोन किया होता, वही वाली कंडीशन है जो सबसे ऊपर है, ठीक है। अगर तुमने मुझे फोन किया होता यस्टरडे इवनिंग, कल शाम को, I could have plus verb की थर्ड फॉर्म कम, मैं आ सकती थी। मैंने ये आपको अच्छे से क्लियर करवा दिया है पिछली वीडियो में, टू your house, तुम्हारे घर में, ओके। अगर तुमने मुझे फोन किया होता कल शाम को तो मैं तुम्हारे घर आ सकती थी।
You should have तुम्हें चाहिए था क्या कॉल्ड मी वंस वंस मैंने एक बार, तुम्हें मुझे एक बार फ़ोन करना चाहिए था। जब हम प्रेजेंट में पास्ट के लिए इस टाइप के सेंटेंसेस बोलते हैं कि तुम्हें मम्मी की बात सुननी चाहिए थी, तुम्हें टाइम से घर आना चाहिए था, तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए थी, तब हम उन सेंटेंसेस को शुड have plus verb की थर्ड फॉर्म के साथ सॉल्व करते हैं। ये मैं आपका बहुत अच्छे से क्लियर करवा चुकी हूँ, बस बीच बीच में इसलिए ऐड करती हूँ ताकि आपका रिवीजन होता रहे। और अगर नेगेटिव सेंटेंस होंगे तो आपको शुड के बाद आपको नॉट लगाना है बस, ठीक है। If I had not gone to the market yesterday evening, अगर मैं कल शाम को बाजार नहीं गई होती, ये वही वाली कंडीशन है जो मैंने स्टार्टिंग में आपको पढ़ाया था। इसको आप did not के साथ भी सॉल्व कर सकते हो और वुड not के साथ भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। <clears throat> I would have definitely come to pick you up, तो मैं तुम्हें जरूर लेने आती। लास्ट इवनिंग, कल शाम को, when I was coming home from college, जब मैं कॉलेज से घर आ रही थी, past continuous tense was were के साथ वर्ब में आईएनजी, जब मैं कॉलेज से घर आ रही थी। एट that time, उस समय, उस वक्त, I wanted to, मैं चाहती थी। जब हम पास्ट में कुछ चीज़ चाहते हैं तो अब हम वांटेड टू का यूज़ करते हैं। जैसे मम्मी तुम्हारे घर आना चाहती थी, मम्मी तुमसे बात करना चाहती थी, मैं बाजार जाना चाहती थी। तो जब हम पास्ट में कुछ चीज़ चाहते हैं तो उसको वांटेड टू के साथ सॉल्व करते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। वही सेंटेंसेस अगर हम प्रेजेंट में बोलेंगे, मैं तुम्हारे घर आना चाहती हूँ, मम्मी तुम्हारे घर आना चाहती है, तो वांटेड की जगह वांट हो जाएगा। बस पास्ट में आपको ईडी लगाना है और दोनों में पास्ट में भी और प्रेजेंट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी, क्योंकि टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। तो मैं तुमसे मिलना चाहती थी because, क्योंकि I had to, मुझे करना था, कोई भी काम करना था, वहां पे हम हैड टू का यूज करते हैं, आपको पता है, ठीक है। तो हैड टू की जगह आप वॉज वर का भी यूज कर सकते हो। जैसे हम प्रेजेंट में करते हैं ना, मुझे घर जाना है, मुझे तुमसे बात करनी है या कोई भी काम करना है, तो हम have to लगाते हैं, have to have to करते हैं ना, या is M R to करते हैं या वांट टू करते हैं। मैंने आपको बहुत अच्छे से क्लियर कराया वो भी। मगर वही चीज हैव की क्या हो जाती है पास में, हैड हो जाती है। तो क्या बोल रहा है ये सेंटेंस, because, क्योंकि I had to return your book, क्योंकि मुझे तुम्हारी किताब वापस करनी थी। तो कोई भी काम करना है वहां पे हम have to का यूज करते हैं, और कोई भी काम करना था वहां पे हम हैड टू का यूज करते हैं या वॉज वर टू का यूज करते हैं। क्लियर। I had come, मैं आई थी। अभी ये क्या है, बिना टू के है तो ये क्या है, पास्ट परफेक्ट टेंस है, मैं आई थी। अगर ये टू इसके साथ लगा होता हैड टू, तो ये बोलता मुझे आना था, I had to come, तब मुझे आना था। मगर ये अभी क्या है, पास्ट परफेक्ट टेंस है, मैं आई थी from your side of the house, तुम्हारी घर की साइड से या तुम्हारी घर की तरफ से।
वेल, वैसे I was coming मैं आ रही थी past continuous tense was were के साथ वर्ब में आईएनजी और जो सेंटेंसेस के एंड होते हैं वो रहा था रही थी के साथ होते हैं। मैं आ रही थी to meet you only only मैंने केवल या बस। वैसे मैं तुमसे ही मिलने आ रही थी बट मगर I saw मैंने देखा डैट की the outside outside मैंने बाहर ऑफ़ your house तुम्हारे घर के वॉज़ लॉक्ड तुम्हारे घर के बाहर क्या था? लॉक्ड था। ये वॉज़ क्या है? स्टेट ऑफ़ बीइंग बता रहा है उसका कि दरवाज़ा क्या था? बंद था। There was no one in your house तुम्हारे घर में कोई भी नहीं था। जस्ट your younger brother बस तुम्हारा छोटा भाई यंगर मैंने छोटा जस्ट मैंने बस बस तुम्हारा छोटा भाई वॉज़ प्लेइंग खेल रहा था past continuous tense was were के बाद वर्ब में आईएनजी आउटसाइड बाहर, बस तुम्हारा छोटा भाई बाहर खेल रहा था। I asked him मैंने उससे पूछा past indefinite tense subject plus verb की सेकंड फॉर्म मैंने उससे पूछा वेयर is your sister तुम्हारी बहन कहाँ है? He told me उसने मुझसे कहा, ठीक है डैट कि she would have gone to the market अब वो अंदाज़ा लगा रहा है, ठीक है? तो वो कहाँ गई होगी? वो बाज़ार गई होगी। तो आपको पता लग गया है, जब पास्ट में कोई अंदाज़ा लगाते हैं हम तो would have के बाद हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं और वुड की जगह में जैसे मैंने आपको बताया, जितना परसेंटेज आपकी बात आपको लगता है उस हिसाब से यहाँ पे आपको चेंज करना है। Could have may might आपको यहाँ पे वो लगाना है, ठीक है? मस्ट आप लगा सकते हो। ठीक है, वो आपको पता है तो आपको पता लग गया वुड है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ हम कितनी सारी जगह करते हैं। तो आज आपको इसी वीडियो के अंदर, एक ही वीडियो के अंदर मैंने बहुत सारी ऐसी कंडीशंस लिखी हैं ऐड की हैं, ताकि आपका हर जगह से डाउट आपका क्लियर हो जाए, ठीक है। तो वो अंदाज़ा लगा रहा है she would have gone to the market वो बाज़ार गई होगी और your house या फिर तुम्हारे घर गई होगी। तो यहाँ पे बार बार मैंने रिपीट नहीं किया है वुड have plus verb की थर्ड फॉर्म को, जैसे मैंने आपको बताया है कि बार बार हेल्पिंग वर्ब को नहीं लगाना, लगाने की ज़रूरत होती है या फिर ही ही सी सी बोलने की ज़रूरत नहीं होती है, सब्जेक्ट का नाम लेने की ज़रूरत नहीं होती है, जिस तरह से मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, ठीक है। तो या तो वो बाज़ार गई होगी या वो तुम्हारे घर गई होगी। Either my sister would have gone to college, अब वो अंदाज़ा लगा रहा है कि या तो मेरी बहन कॉलेज गई होगी और my sister would have been invited to Reena's house, या फिर मेरी बहन को रीना के घर पर बुलाया गया होगा। तो वो अंदाज़ा लगा रहा है वुड की जगह पे आपको चेंज करना है, जितना परसेंटेज आपको लगता है कि ये होगा। तो इधर और और का भी कॉन्सेप्ट मैं आपका यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगी। जब हम दो जगह पे डाउट होता है हमारा, या तो ये या तो ये, तो वहाँ पे हम इधर और और का यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे या तो मैं ये वाला सूट लूँगी या तो मैं ये वाला सूट लूँगी, या तो मैं साइकिल लूँगी या तो मैं स्कूटी लूँगी। मेरे को यहाँ पे क्लियर नहीं है, कंफर्म नहीं है कि मैं लूँगी क्या, ठीक है। तो इसलिए हम वहाँ पे इधर और और का यूज़ करते हैं। तो इधर और और का मतलब होता है या तो ये या तो वो, ठीक है।
एक चीज और क्लियर करना चाहूंगी, would have तो आपका क्लियर हो गया है। Would have के बाद जब हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं तो हम क्या यूज करते हैं, अंदाजे के लिए यूज करते हैं, ठीक है। पास्ट में कोई अंदाजा, क्योंकि विल का तो वुड हो जाता है, है ना, अंदाजे के लिए हम इसका यूज करते हैं। और वुड की जगह पे आप जो आपका अंदाजा होगा वहां पे वो लगाना है। मगर would have been plus verb की थर्ड फॉर्म का यूज हम कहाँ पे करते हैं ये भी आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। तो मैं यहीं पे आपका क्लियर करना चाहती हूँ। सेकंड सेंटेंस देखिए, और my sister would have been invited to Reena's house, या फिर मेरी बहन को रीना के घर पर बुलवाया गया होगा या बुलाया गया होगा। हिंदी पर आपको नहीं जाना है, हिंदी कुछ भी हो सकती है, बस आपको ये सोचना है कि जब would have been मिलेगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी तो ये पैसिव वॉइस सेंटेंसेस होते हैं। पैसिव वॉइस सेंटेंसेस कैसे होते हैं मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर करवा चुकी हूँ। जब सेंटेंसेस में कर्ता का जिक्र नहीं होता है वो ही पैसिव वॉइस सेंटेंसेस होते हैं। किसके द्वारा बुलाया गया होगा या बुलवाया गया होगा उसका जिक्र यहाँ पे नहीं किया गया है, इसलिए क्या है पैसिव वॉइस सेंटेंसेस है। तो आपका यहाँ पे क्लियर कर दिया है मैंने, would have been plus verb की थर्ड फॉर्म कहाँ पे लगती है, पैसिव वॉइस सेंटेंसेस पे लगती है। और वुड की जगह पे आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हो, जितनी परसेंटेज आपकी बात में दम होगा। क्लियर? Because क्योंकि टुडे is Reena's birthday, क्योंकि आज रीना का जन्मदिन है। Then फिर it was too late at night, फिर रात बहुत ज्यादा हो गई थी। I thought मैंने सोचा या मुझे लगा, you would have been studying, तुम पढ़ रही होंगी। मैंने आपको इसी वीडियो के अंदर सिखाया है कि नरेशन हम कैसे करते हैं। जब हम किसी को पास्ट की स्टोरी सुना रहे होते हैं, मैं भी तो आपको स्टोरी सुना रही हूँ ना, तो जब हम किसी को स्टोरी सुना रहे होते हैं और बीच में इस टाइप के सेंटेंसेस आते हैं जैसे मैंने सोचा या मुझे लगा, उसके बाद आप जो भी सोचते हो वो जिस भी टेंस में की कैटेगरी का हो, प्रेजेंट की हो, पास्ट की हो या फ्यूचर की हो, उसी सेंटेंस को हमें क्या करना होता है, नैरेट करना होता है। अगर वो, अ, प्रेजेंट का होगा, इज एम आर की कैटेगरी का होगा तो वॉज वर हो जाएगा, वॉज वर की कैटेगरी का होगा तो हैड या हैड बीन हो जाएगा, और विल की कैटेगरी का होगा तो क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा। तो मैंने सोचा कि तुम क्या कर रही होंगी, पढ़ रही होंगी, तो ये फ्यूचर का है ना सेंटेंस, will be के साथ सॉल्व होगा। मगर पास्ट में हो गया ना, मैंने सोचा, उसके बाद आया है वो किसका सेंटेंस, फ्यूचर का सेंटेंस, तो will be की जगह क्या होगा, वुड बी हो जाएगा। तो आप इसको वुड बी के साथ भी सॉल्व कर सकते हो, वुड बी प्लस वर्ब में आईएनजी, और जैसे यहाँ पे सॉल्व किया गया है would be, would have been plus verb में आईएनजी, आप इस तरह से भी सॉल्व कर सकते हो और वुड बी के साथ भी सॉल्व कर सकते हो। और वुड की जगह पे आप चेंज कर सकते हो जैसे मैंने आपको बताया, जितनी परसेंटेज आपकी बात में दम होगा, ठीक है। मस्ट, मे, माइट, could, उसके यहाँ पे आप यूज कर सकते हो अंदाजे के लिए। और you would have slept, या फिर तुम सो चुकी होंगी। तो आपने देखा दोनों ही सेंटेंसेस आपके पास फ्यूचर की कैटेगरी के हैं। पहला सेंटेंस आपका फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस का है, तो will be की जगह वुड बी हो गया और वर्ब में आईएनजी, या फिर जिस तरह से मैंने सॉल्व किया है आप यहाँ पे इस तरह से भी सॉल्व कर सकते हैं, would have been plus verb में आईएनजी, ठीक है। सेकंड सेंटेंस आपका फ्यूचर परफेक्ट टेंस का है, will have की जगह would have हो गया, प्लस वर्ब में क्या होगी, थर्ड फॉर्म होगी, ठीक है। तो बस दोनों ही सेंटेंसेस आपके यहाँ पे क्लियर हो गए हैं। बस आपको क्या करना है, वुड की जगह पे चेंज करना है, जितना भी, जितना भी आपको लगता है अंदाजा वो यहाँ पे चेंज करना है बस आपको।
That's why इसलिए I did not call again again मैंने फिर से या दोबारा, इसलिए मैंने तुम्हें दोबारा फ़ोन नहीं किया। अर्लियर पहले when I use to use to और वुड का यूज़ हम एक ही सेंस में करते हैं, जब हम पास्ट में कोई काम किया करते थे, ठीक है? जो भी आपकी आदत, जो भी आपकी हैबिट है तो वो आपको बताने के लिए यहाँ पे यूज़ टू या वुड का यूज़ करना है और दोनों में वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म लगेगी। तो पहले live alone in the house जब मैं रहा करती थी घर में अकेले, पहले जब मैं घर में अकेले रहा करती थी I was not scared मैं नहीं डरा करती थी। I just would watch TV मैं बस टीवी देखा करती थी। देखो, ऊपर वाला मैंने यूज़ टू से सॉल्व किया है और नीचे मैंने वुड से सॉल्व किया है। तो आप भी कभी भूलो ना, इसलिए इसी तरह से स्टोरी बनाया कीजिए और कभी यूज़ टू से बनाया कीजिए, कभी वुड से बनाया कीजिए तो आप कभी नहीं भूलोगे। तो जिस तरह से मैंने आपको would have been बोला करने के लिए, उसी तरह से कभी वुड बी से कर लो, है ना? इस तरह से कभी भी आप भूलोगे नहीं, ठीक है? कंफ्यूजन नहीं रहेगा आपको फिर, ठीक है? तो मैं बस टीवी देखा करती थी बट मगर now I don't like मुझे अच्छा नहीं लगता बीइंग मैंने रहना या होना अलोन एट होम अब मुझे अच्छा नहीं लगता घर में अकेले रहना, ठीक है? That's why इसलिए I was calling you past continuous tense was were के साथ वर्ब में I N G that's why I was calling you मैं तुम्हें फ़ोन कर रही थी एट नाइट रात को सो that ताकि you can come तुम आ सको या तुम आ जाओ।
मैं उम्मीद करती हूँ कि ये ऑटो पॉइंट मैं आपको बहुत अच्छे से क्लियर करवा पाई होंगी। अगर आपको किसी प्रकार का कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो आप वीडियो को दोबारा से देख सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको जवाब दूँगी। और इसी तरह से आप भी प्रैक्टिस कीजिए, अपना ख्याल रखिए। Take care, good bye, God bless you.